सच, साहस, सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मुस्कान असमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। तो चलिए अब आप सभी को रूबरू कराते हैं यूपी की बड़ी खबरों से, जहां सीएम योगी के पास खराब प्रदर्शन करने वाले अधिकारियों की सूची पहुंची। बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जनता की समस्याओं के त्वरित निदान में लापरवाही करने वाले अधिकारियों पर काफी नाराज हैं और बार बार मुख्यमंत्री के निर्देशों के बाद भी अपनी कार्यशैली में सुधार नहीं लाने वाले अधिकारियों पर सीएम की कार्रवाई अब तय मानी जा रही है। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पास प्रदेश के एक एक थाना, तहसील विभागों से लेकर शासन स्तर तक की अच्छी और खराब रिपोर्ट है। गाजियाबाद में एक बार फिर से कोरोना ने दस्तक दे दी है। बता दें कि पिछले 24 घंटे में कोरोना के नए मरीज मिले हैं। वहीं कोरोना के एक्टिव मरीज भी जिले में 100 से ऊपर हो गए हैं। तो वहीं लगातार कोरोना में मरीज बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में अब डॉक्टर अपील कर रहे हैं कि पुराने कोरोना के प्रोटोकॉल को फॉलो करें।
गाजियाबाद में मरीजों की संख्या जो एक्टिव पेशेंट है वो करीब 103 के है और कल 24 घंटे के अंदर हमको 24 मरीज मिले हैं। तो यह स्थिति सामान्य है, कोई बहुत घबराने की आवश्यकता नहीं है। टेस्टिंग हम बहुत अच्छी मात्रा में कर रहे हैं तथा हमने हॉस्पिटल्स भी अपने तैयार किए हुए हैं और इस संदर्भ में हम सारी मशीनों का भी है और एक मॉक ड्रिल भी प्रायोजित है जो 11 और 12 तारीख को होगी। आपके माध्यम से सभी जनसामान्य को मैं निवेदन करना चाहूँगा कि भीड़ भाड़ वाले इलाकों में कम से कम जाएं तथा मास्क का प्रयोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग करें तथा हैंड सैनिटाइज़र का हाथ धोते रहिए, हैंड सैनिटाइज़र का प्रयोग।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कौशाम्बी पहुंचे, जहां उन्होंने कौशाम्बी में करोड़ों की परियोजनाओं की सौगात दी है। वहीं अमित शाह ने 612.94 करोड़ की 117 परियोजनाओं की सौगात दी है। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में विकास का काम तेजी से हो रहा है। 2024 में फिर मोदी ही पीएम होंगे। वहीं देश की जनता बीजेपी के साथ है।
विपक्ष की भी बात करना चाहता हूं। कल ही संसद समाप्त हुई। आजादी के इतिहास में कभी नहीं हुआ कि देश का बजट सत्र एक भी बैठक करे बगैर, चर्चा करे बगैर समाप्त। विपक्ष के नेताओं ने संसद को चलने नहीं दी। कारण क्या? राहुल गांधी को संसद पद से अयोग्य घोषित किया गया, उनको निकाला गया। भाई ये कानून कौन लाया? सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट देकर इस कानून को बनाया। मनमोहन सिंह, लालू प्रसाद यादव को बचाने के लिए कानून सुधारना चाहते थे, राहुल जी ने उनको रोका। अहमदाबाद सूरत की एक कोर्ट ने राहुल जी को सजा दी। सजा होते ही सांसदी चली जाती है, चाहे कोई भी हो। अब तक 17 विधायक सांसदों की सदस्यता रद्द कर दी गई है, राहुल जी की भी हुई। अब इसमें एक कांग्रेस वाले काले कपड़े पहनकर पूरी संसद बंद कर दी। मित्रों, मैं राहुल गांधी जी को कहना चाहता हूं।
प्रयागराज में एक बार फिर से SRN अस्पताल में डॉक्टरों और तीमारदार के बीच मारपीट का मामला सामने आया है। डॉक्टरों का आरोप है कि देर रात एक मरीज को लेकर आए मरीज के तीमारदारों ने डॉक्टरों और फीमेल रेसिडेंट्स के साथ मारपीट की। इतना ही नहीं, इन डॉक्टरों ने आरोप लगाया कि कुछ देर बाद तीमारदारों की तरफ से कुछ लोग आए और जो मिला उससे मारना पीटना तक शुरू कर दिया। उसमें से कुछ लोग असलहे लिए हुए थे और डॉक्टरों पर असलहा तान दिए, जिससे डॉक्टर काफी सहमे हुए हैं।
करा गया था। तो उसके बाद उन्होंने 15-20 गुंडे बुलाए हैं यहाँ पे। जो गुंडे आए थे उन्होंने राह चलते जो डॉक्टर साहब मिले उनको पकड़ा है, उनके साथ मारपीट करी है और उनके सामने गन तानी थी, गन चलाई भी थी, गन चल नहीं पाई थी। उसके बाद फिर वो फरार हो गए थे। तब से जिनके साथ कार्रवाई हुई है, मतलब जिनके साथ ये हुआ था, वो बहुत ही ज़्यादा ट्रॉमेटाइज्ड हैं और बाकी रेजिडेंट भी ट्रॉमेटाइज्ड हैं। हम इस अनसेफ इन्वायरमेंट में नहीं काम कर सकते। हमारी मांग बस इतनी है कि जो भी गुंडे बदमाश जो कोई भी थे जिन्होंने ये सब करा है उनको पकड़ा जाए।
तब क्या करें सर, दवाएँ ब्लड जांच कराने के लिए आए हैं, ब्लड पैथोलॉजी बंद है। तब वही जो ब्लड आज 10 बजे मिलता है वो कल मिलेगा।
बहस हुई, उनसे जो बदतमीजी की गई, जो गाली के शब्द यूज़ किए गए। फिर इसके बाद में उन लोगों ने अपने आदमी बुलाए, 3 गाड़ियों में लगभग आसपास 15 आदमी थे, वो आए और उसके बाद लड़ाई करने लगे, हथापाई करने लगे। फिर उसके बाद में उनको पुलिस को सौंप दिया गया। फिर उसके जब पुलिस उनको ले गई, उसके बाद में जब हमारे रेजिडेंट जो जिनसे हथापाई हुई है, जब वो बाहर जा रहे थे तो उन लोगों ने वो गन लेकर के आए थे, तो उनके ऊपर गन भी तानी गई और ट्रिगर भी दबाया। वो अलग बात है कि वो उससे गोली नहीं चली, अगर वो चल जाती तो उनकी आज वो हमारे बीच ना होते।
है। इसके कारण जो है ना मरीजों को दवा मिल पा रही, ना उनको इंजेक्शन लग रहा है, परेशान है सब। हाँ, इन लोगों की वजह से काफ़ी काम बंद है।
डॉक्टर राउंड पे सीनियर वाले तो आते हैं, लेकिन ये लोग जो है अपना हड़ताल पे हैं, नहीं जा रहे हैं, पेशेंट को देख नहीं रहे हैं कुछ। जी दिक्कत हो रही है। हमारा नाम है अमृत लाल यादव।
खबर हरदोई से है, जहां बीते दिनों हुई हत्या का पुलिस ने खुलासा किया है। युवक की हत्या का पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया कि शराब के नशे में दोस्तों ने युवक को मौत के घाट उतार दिया था। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले पुलिस को नदी में से एक युवक का शव मिला था। वहीं जब पुलिस ने पोस्टमार्टम कराया तो पता चला कि रिपोर्ट में उसके दोस्तों ने ही उसकी मौत की है। वहीं खुलासे के लिए एसपी ने कई टीमों का गठन किया था। पुलिस ने मोबाइल के जरिए 3 आरोपियों को गिरफ्तार करते हुए जेल भी भेज दिया है।
थाना पचदेवरा में एक डेड बॉडी मिली थी, जिसकी शिनाख्त पाली निवासी सुमित के रूप में हुई थी, जो कि 1 मार्च से लापता था। उसके संबंध में पोस्टमार्टम के बाद ज्ञात हुआ कि उसका गला दबा करके हत्या की गई थी और नदी में फेंक दिया गया था। इस संबंध में अज्ञात के विरुद्ध मर्डर का मुकदमा कायम किया गया। वह पड़ताल की जा रही थी, चूँकि बिल्कुल ब्लाइंड मर्डर था और किसी के ऊपर शक भी जाहिर नहीं किया गया था। पुलिस के लिए चुनौतीपूर्ण कार्य था, किंतु पाली पुलिस टीम और एसओजी स्वाट की टीम सतत लगी रही और कल ये खुलासा हुआ कि उसमें से जो मृतक का मोबाइल था वो एक व्यक्ति द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है।
खबर हरदोई से है, जहां झोपड़ी में आग लगने से मासूम भाई बहन की दर्दनाक मौत हो गई है। बता दें कि हरपालपुर थाना क्षेत्र के मखाईपुरवा में एक घर में खाना बनाने के लिए चूल्हा जलाया गया। चूल्हे से भड़की आग की चिंगारी ने झोपड़ी को अपनी जद में ले लिया, जिससे उसके अंदर मौजूद भाई बहन की जिंदा जलकर मौत हो गई है। दर्दनाक हादसे से इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच पड़ताल में जुटी है।
मखाईपुरवा थाना हरपालपुर में है। इसमें तेजी राम जी के घर में अचानक आग लग गई चाय बनाते समय, जो बताया जा रहा है। उसमें दो बच्चे क्रमशः 3 साल और 5 साल के जल के उनकी मृत्यु हो चुकी है। बॉडी पंचायतनामा के लिए रवाना किया गया है। जो भी विधिक कार्रवाई है की जा रही है। सहायता के लिए राजस्व विभाग अपने।
खबर गोंडा से है, जहां गांव में खाना पकाते समय चूल्हे से निकली चिंगारी से छप्पर के घर में अचानक आग लग गई। लपटे उठती देख खाना पका रही बच्ची घर के बाहर शोर मचाते हुए भागी। इस बीच उसकी 3 साल की बहन घर के अंदर ही रह गई। घर आग की चपेट में आने से मासूम जिंदा जल गई। वहीं स्थानीय पड़ोस के लोगों ने किसी तरह उसे बाहर निकाला, मगर तब तक मासूम की मौत हो चुकी थी। आग की चपेट में आने से बगल के ही लगभग 10 लोगों के घर भी पूरी तरीके से जल गए, जिसकी सूचना मिलते ही दमकल विभाग मौके पर पहुंचा और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। वह पुलिस ने मासूम के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। इस पूरे मामले में पुलिस के द्वारा विधिक कार्रवाई भी अब की जा रही है।
अंतर्गत ग्राम लोहारनपुरवा में खाना बनाते समय एक घर में आग लग गई, जिससे कि आसपास के 3-4 अन्य घरों में भी आग फैल गई। आग से एक घर में सो रही 3 वर्ष की बच्ची की आग की चपेट में आने से मृत्यु हो गई। तत्काल फायर ब्रिगेड को सूचित किया गया। स्थानीय पुलिस और फायर ब्रिगेड द्वारा मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया गया है। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है। मौके पर शांति व्यवस्था कायम है।
फरीदाबाद के बल्लभगढ़ स्थित आदर्श नगर थाने में आम आदमी पार्टी के नेता पर 2 डिपो होल्डरों पर दबाव बनाकर जबरन सरकारी राशन मांगने और गाली गलौज करने की शिकायत दर्ज कराई गई है। वहीं आरोपी आम आदमी पार्टी के नेता ने अपने ऊपर लगे आरोपों पर चुटकी लेते हुए कहा कि उन पर लगाए गए सभी आरोप निराधार हैं, लेकिन वो आरोप लगाने वाले डिपो को होल्डरों का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो उनका इस तरह प्रचार प्रसार कर रहे हैं ताकि आम लोगों को पता चल गया है कि उन्होंने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली है।
नहीं बचते हैं। राशन सिंगल हो गया है, दिसंबर तक राशन डबल आया था, उसके बाद और फ्री राशन बांटा जा रहा है, जिसमें प्रति मेंबर 5 किलो और 1 किलो चीनी के हिसाब से राशन आ रहा है, वही जनता को वितरण किया जा रहा है। अब हम इनको कहाँ से दें? हर महीने की बात है, कभी मेरे से चैटबाजी, कभी हमारा भाई सतदेव है इससे चैटबाजी। कल की बात में क्या हुआ, कल हम नरेंद्र पहलवान जी ने छजूराम रोड वालों ने बुलाए थे। वहाँ पर क्या हुआ जी कि उन्होंने तो बुलाए कि भाई चलो आ जाओ चाय पियेंगे, तो हमें नहीं पता थी वहाँ देवराज जी आएंगे। तो वहाँ पे आए और उन्होंने ये कहा था कि सेठी भाई देखो आप तो मेरे भाई हो और मेरे बेटा भी हो, मैं आपको धमकाऊंगा भी और मना लूँगा, लेकिन ये जो सतदेव है इसके तो मैं हाथ पैर तोड़ूंगा ही तोड़ूंगा।
युवराज ने मेरे से राशन मांगता था और राशन मांगने के बाद मैंने जब मना किया तो उसने मेरे को गाली गलौज की है। इस संबंध में एक शिकायत प्राप्त हुई है जिस पर हम जांच कर रहे हैं। जैसी भी कार्रवाई होगी हम उस पर नियमानुसार कार्रवाई कर देंगे।
कोई पार्टी से जो है वो कहीं ना कहीं संबंधित रखता है देवराज चौधरी, और आपकी कोई बात हुई है क्या, कोई जांच पहुंची है?
पार्टी से संबंधित हम इस चीज़ को नहीं कहेंगे, हम तो एक शिकायत मिली है उस पर जांच कर रहे हैं।
तो क्या राशन मांगता था अवैध तरीके से, तो इसकी शिकायत दी गई है
इस कंप्लेंट के वर्जन के अनुसार।
कोरोना के दौरान ये हमें ब्लैकमेल करके ज़बरदस्ती कुछ ना कुछ बहाना लगा के तुम्हें फंसा दूंगा, ये करवा दूंगा, 2 4 6 10 कट्टे ज़बरदस्ती ले जाया करता था और लोगों और डिपोल्टरों से भी लेके गया काफ़ी लोगों से। जब इन हालातों को देखते हुए आज के समय में जब हमने इससे बिल्कुल मना कर दिया है किसी भी तरीके से इसकी सहायता करने से, तो हमें धमकी देने लगा और कई बार हमें हमारे ख़िलाफ़ में इसने लोगों में भड़काया, कंप्लेंट करी हमारी सीएम ऑफिस, सीआईडी ऑफिस में जाके, सीएम फ्लाइंग के पास जाके। जब इसका वहाँ भी पेश नहीं चला तो कल मुझे सरेआम।
भैया हमने तो किसी से कोई राशन ऐसे नहीं मांगा है, वो शिकायत लगा रहे हैं, उनका कोई अपना एजेंडा है।
ज़्यादा इनके लिए कुछ भी कहकर मैं इनका कोई प्रचार नहीं करना चाहता हूँ। अगर मैंने उनसे राशन मांगा है या धमकाया है, उनसे कभी भी कोई आदमी मेरा गया है, कोई फ़ोन करा है, तो उसकी डिटेल बताएं। जिन लोग जो मेरे पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो नाम लेने लायक भी मैं उनको महत्व नहीं देता हूँ। वो मेरे पास तो उनका नंबर भी नहीं है। अगर मैंने उनके लिए कभी कॉल भी करी है या कोई मैसेज करा हो तो वो दिखाएं रिकॉर्ड।
देवरिया में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दौरे को लेकर जिला प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। बता दें कि विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार जिले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आगमन हो रहा है। जिला मुख्यालय पर स्थित राजकीय इंटर कॉलेज के मैदान में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की एक बड़ी जनसभा होगी। इसी के साथ वहां पर कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया जाएगा।
माननीय मुख्यमंत्री जी का चुनाव के बाद जिला मुख्यालय पर इस तरह का ये पहला कार्यक्रम है। 8 अप्रैल को वो यहाँ पर आ रहे हैं, जनसभा को भी संबोधित करेंगे। उत्साह का माहौल है, देवरिया के लोगों से उनका एक अलग तरह का जुड़ाव है। चुनाव में भी देवरिया की महान जनता ने भारतीय जनता पार्टी को, माननीय मुख्यमंत्री जी को भरपूर समर्थन दिया है। और जब से लोगों को पता चला है कि मुख्यमंत्री जी का यहाँ पर कार्यक्रम है, एक अलग तरह का उमंग है, अलग तरह का उत्साह है। ज़बरदस्त रैली होने जा रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी को लोग देखना चाहते हैं, उनको सुनना चाहते हैं और हमें पूरा विश्वास है कि एक ऐतिहासिक रैली होगी जो इससे पहले जितनी रैलियां हुई हैं उनका रिकॉर्ड तोड़ेगी। आसपास के क्षेत्रों से लोगों के कॉल आ रहे हैं, लोग ये बता रहे हैं कि हम आना चाहते हैं, हम किस प्रकार से आ सकते हैं। खास बात है कि बहुत बड़ी संख्या में बहनों की, माताओं बहनों के फ़ोन आ रहे हैं कि वह भी इस रैली में आना चाहते हैं। तो हम सबकी अपील भी है कि जीआईसी के ग्राउंड पे 8 अप्रैल को बड़ी संख्या में पहुँचे और माननीय मुख्यमंत्री जी की इस रैली को सफल बनाएं।
खबर औरैया से है, जहां दो पक्षों में विवाद हो गया। वहीं इस दौरान एक वृद्ध की मौत भी हो गई। बता दें कि गांव के ही व्यक्ति पर परिजनों ने हत्या करने का आरोप लगाया है और पुलिस को तहरीर भी दे दी है। वह सूचना पर पहुंचे पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और अब मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है, जबकि ये पूरा मामला फफूंद थाना क्षेत्र के मिश्रीपुर गांव का बताया जा रहा है।
एक वहाँ के वादी हैं राहुल कुमार पुत्र श्याम नारायण दुबे, उनके द्वारा एक लिखित तहरीर थाने पर दी गई है कि मेरे पिताजी श्री श्री श्याम नारायण दुबे, जो उनकी उम्र पर 70 से 72 साल होगी, उनको उनके गांव के ही महेंद्र दुबे, जिनकी उम्र 35 साल है, किसी बात को कहा सुने के लेकर के उनको धक्का दे दिया था और उन्होंने आरोप लगाया था कि ईंट से उनके सीने पर वार किया, जिसकी वजह से मृत्यु हो गई है। मृतक का शव पंचायतनामा करते हुए पोस्टमार्टम में भिजवा दिया गया है। साथ साथ महेंद्र दुबे की तलाश के लिए कुछ पार्टियां गठित कर दी गई हैं और मौके पर शांति व्यवस्था है, रिपोर्ट लिख ली गई है और जैसा होगा पंचायतनामा पोस्टमार्टम के बाद जो तथ्य आएंगे उस पर जांच करके कार्रवाई की जाएगी।
कैसे इनकी हत्या हो गई है?
ये हत्या ऐसे हो गई साहब कि वो मंदिर के पास मामा जी हमारे गए हुए थे और ये जो है गाली वाली देने लगा। गाली वाली देने में उन्होंने समझाया, रिश्ता था चचा भतीजे का, समझाया तो उसने आके इनको रबेड़ लिया और रबेड़ के गला दबा के उनको पटक दिया और उसके बाद में पत्थर चला दिए। तो वो
किसने चला दिए?
खबर रायबरेली से है, जहां संदिग्ध परिस्थितियों में घायल अवस्था में युवक का शव मिला है। तो वहीं परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया है। पूरा मामला डी थाना क्षेत्र के अंतर्गत नारायणपुर गांव का बताया गया है। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और अब मामले की जांच पड़ताल में भी जुट गई है।
दादा क्या मामला है?
मामला साहब मेरे को सुबह पता चला, संदीप भैया ने फ़ोन किया कि आपके लड़के को किसी ने मार के इधर छोड़ दिया।
हाँ, लड़के का क्या नाम है?
रोहित।
रोहित।
पिताजी का
पिताजी का क्या नाम है?
रघुनाथ।
रघुनाथ।
गांव का नाम?
नारायण।
गाँव का नाम?
क्या हुआ है मामले में कि तुम्हारे बच्चे के साथ मारा गया है या?
अब साहब हमको कुछ पता नहीं, हमको सुबह जब मैसेज मिला कि आपके लड़के को चोट लगी, यहाँ पड़ा लेके जाओ दवा दारू कराओ। जब मैं वहाँ गया तो बोल रहा था, पलटी बिल्टी कर रहा था, उठ खड़ा हो रहा था।
सुबह तक जीवित था? कै बजे तक?
सुबह था जी।
सिकंदराबाद के राजकीय संयुक्त चिकित्सालय में भाजपा के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में अस्पताल में एक स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे भाजपा के युवा मोर्चा जिलाध्यक्ष दिवाकर सिंह और काजल त्यागी पश्चिमी उत्तर प्रदेश मंत्री युवा मोर्चा ने रिबन काट कर इस शिविर का शुभारंभ किया है, जिसमें जिलाध्यक्ष ने बताया कि भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में हर मंडल पर एक शिविर का आयोजन किया गया है, जिसमें स्थानीय लोगों को शिविर के माध्यम से निःशुल्क इलाज दिया जा रहा है, साथ निःशुल्क दवाएं भी दी गई हैं। काफी तादाद में मरीज शिविर में पहुंचे हैं और मरीजों ने शिविर में पहुंचकर काफी लाभ भी उठाया है। फरीदाबाद के बल्लभगढ़ में हरियाणा प्रदेश के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने मार्केट कमेटी के कार्यालय का औचक निरीक्षण किया और इस अवसर पर मौके पर मौजूद खाद्य आपूर्ति विभाग और मार्केट कमेटी के संबंधित अधिकारियों के साथ मीटिंग भी की है। वहीं इस मौके पर सभी कर्मचारी उपस्थित पाए गए हैं। मीटिंग के दौरान मंडी में गेहूं की आवक को लेकर जानकारी भी ली गई है। वहीं मंडी के असिस्टेंट सेक्रेटरी इंदरपाल ने मंत्री शर्मा को जानकारी देते हुए बताया कि अभी तक करीब 15,000 क्विंटल गेहूं मंडी में आ चुका है और सरकारी खरीद होने का अब इंतजार है। वहीं परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि बल्लभगढ़ मंडी में किसानों को गेहूं लाने में कोई दिक्कत न आए, इसके लिए भी हिदायत दी गई है।
साथ मैंने मीटिंग की है मार्केट कमेटी में और ये जानकारी जुटाई कि भाई कितनी आवक हुई है, कितने कितने अभी किसान लेकर आए हैं, कोई परेशानी तो नहीं है, कोई रजिस्ट्रेशन परेशानी है, और कब से ये परचेजिंग नमी के कारण ये परचेजिंग कब से चालू करेंगे। और मैं मानता हूँ कि जिस हिसाब से आने वाले समय में है कि किसानों को परेशानी नहीं रहेगी, या पानी की व्यवस्था है या रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था है, और इस सबसे ज़्यादा अधिकारी सब बैठे हैं।
हरदोई से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक धार्मिक कार्यक्रम में बार बालाएं आपत्तिजनक डांस करती हुई दिखाई दे रही है। वहीं पूरा मामला कासिमपुर थाना क्षेत्र का है, जिसके बाद मामले की सूचना किसने पुलिस को दी। वहीं पुलिस के पहुंचने से पहले ही सब भाग निकले और वायरल वीडियो के आधार पर पुलिस अब मामले की जांच पड़ताल में भी जुटी हुई है। तो हरदोई के कासिमपुर में डांस करती हुई बार बालाएं नजर आई है और जब पुलिस को इस पूरे मामले की जानकारी दी गई तो जैसे ही पुलिस मौके पर पहुंची सभी मौके से फरार हो गए। फिर चाहे वो डांस देख रहे युवक हो या फिर नाचती हुई बार बालाएं हो। लखीमपुर खीरी में चेचक बीमारी ने अपने पैर पसार लिए हैं। चेचक ने ना तो मासूम बच्चों को छोड़ा और ना ही बड़ों को। चेचक के मरीजों की संख्या 40 से 50 के करीब बताई गई है। वहीं गांव के कई लोग इस बीमारी से अभी निजात भी पा चुके हैं। सीएचसी अधीक्षक बेहजम गांव में फैली बीमारी से अनजान है। पिछले करीब एक महीने से गांव में चेचक का प्रकोप जारी है और आलम यह है कि हर घर में कोई ना कोई इसकी चपेट में है। वहीं गांव वालों का कहना है कि गांव में सभी लोग बीमारी की चपेट में हैं। लोग प्राइवेट अस्पताल में इलाज कराने को मजबूर हैं। आपको बता दें कि गांव में जगह जगह गंदगी जमा है और जिम्मेदार अनजान बने बैठे हैं।
ना वह खसरा वाला बुखार है।
अच्छा, गांव में ऐसे कितने लोग बीमार होंगे?
अब गांव में यहाँ मोहल्ला में है और गांव में हम भाई नहीं गए हैं।
बीमार का हमारे गए तब मरु देखो बकरी क्या परे लगी कर।
क्या गांव में गंदगी को लेकर सफाई कर्मी वगैरह आता है क्या?
सफाई कर्मी नहीं आवत।
नहीं भैया, कोई नहीं आवत।
कब से नहीं आ रहा है?
आवत भैया तमाम दिन से नहीं
अब यो हम भाई नहीं जानते ना कब से नहीं, हमारे इंगे बहुत दिन से नहीं आवे।
हमारे यहाँ नहीं आवत नहीं, हमारे यहाँ कबहू नहीं साफ करे आवत है। हमारे यहाँ कबहू नहीं आवत तो प्रधान के होंगे रमेश के तो नहीं तो तुम कोई नहीं।
अरे हमसे का मतलब उससे।
अच्छा, दाने उने निकल रहे हैं।
सब कोई
माता।
अच्छा, इस बुखार को लोग चेचक वगैरह भी कहते हैं।
हाँ,
क्या इस बीमारी को लेकर गांव में स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुंची है?
हाँ, आज आए रहा डॉक्टर साहब।
आज आए थे, क्या बता रहे थे डॉक्टर?
तो बताए का रहे, दवा देंगे हैं का बताए।
अच्छा, गांव में साफ सफाई किस तरीके से की जा रही है?
नहीं सफाई हो रही।
सफाई नहीं की जा रही है, गंदगी वगैरह फैली हुई है। क्या सफाई को लेकर गांव के किसी सदस्य ने कोई शिकायत वगैरह कहीं की है, प्रधान से कहा हो या ब्लॉक में?
शिकायत नहीं करी।
क्या आज कोई डॉक्टरों की टीम आई थी गांव?
हाँ।
क्या बता के गए हैं डॉक्टर?
दवा दी
और क्या बताए हैं?
और बताइन का कहीं कि साफ सफाई रखा हो
अच्छा, गांव में साफ सफाई रास्तों पे की जाती है बराबर या नहीं की जाती है?
की जाती।
संगम नगरी प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड के बाद एक और दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जिसमें बुलडोजर बाबा को चुनौती देते हुए दबंगों ने बीजेपी नेत्री के बेटे पर हमला कर दिया है, जिसकी घटना सीसीटीवी में कैद भी हो गई है, जिसकी तहरीर थाने तक में दे दी गई थी, जिस पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। और अब इस मामले में पुलिस भी एक्शन मोड में आ गई है और 5 अज्ञात लोगों के खिलाफ पुलिस ने मामला भी दर्ज कर लिया है। वहीं एक युवक की कथित पार्टी का नेता बताया जा रहा है।
2023 थाना झूसी कमिश्नरेट प्रयागराज की है। रात्रि लगभग 11 बजे हमको ये सूचना प्राप्त हुई कि कोई दो मोटरसाइकिल पर सवार 6 व्यक्ति सफारी वाइट कलर की सफाई गाड़ी पर अज्ञात रूप से बम मार दिए हैं, जिस पर सूचना मिलते ही तुरंत पुलिस थाना झूसी की पुलिस टीम मौके पर पहुंची। मौके पर लोग फरार हो गए थे, तो हमने सीसीटीवी दिखवाया जिसमें दो मोटरसाइकिल सवार एक पर बम मार रहे हैं, जिसमें 6 लोगों में गमछा पहना हुआ है, तो किसी की शिनाख्त मौके पर नहीं हो पाई। थाना स्थानीय पर आकर वादी ने तहरीर दी, जिसमें एक ज्ञात शिवम यादव और जिसको कथित रूप से पार्टी का बताया जा रहा है।
संभल में लहूलुहान हालत में एक युवक और युवती मिले थे। युवक की हालत नाजुक थी, जबकि युवती की मौके पर ही मौत हो चुकी थी। पुलिस की जांच रिपोर्ट में प्रेम प्रसंग का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि घटना कोतवाली क्षेत्र चंदौसी के गांव मौलागढ़ की है और पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और आसपास के सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले गए। अब देखना यह है कि पुलिस किस तथ्य पर कार्रवाई करती है, जबकि पुलिस घायल युवक के बयान कुछ और ही बयां कर रहे हैं।
तो उसमें यह पता चला कि वहां पर एक महिला जिसका नाम मंजू जाटव है, इसका शव है और उसके पास में ही एक युवक जिसका नाम सचिन जाटव है, इसके गोली लगी हुई है और ये भी वहीं पर बगल में बेहोशी की अवस्था में पुलिस को मिला। पुलिस के द्वारा शव को पीएम व पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया। जो लड़का था उसको हॉस्पिटल भेजा गया, जहां से उसको हायर सेंटर मुरादाबाद रेफर किया गया है, जहां पर उसकी स्थिति अभी क्रिटिकल बताई जा रही है। मौके पर उपस्थित जो चश्मदीद गवाह हैं उनके द्वारा तथा जो अभी तक साक्ष्य मिले हैं उसके आधार पर यह इसमें सामने आया है इंक्वायरी में कि इन दोनों व्यक्तियों का आपस में पुराना अफेयर चल रहा था तथा लड़की की शादी दूसरी जगह तैयारी हो रही थी, जिसकी वजह से इन दोनों लोगों ने यहाँ पर मिलने का फैसला किया। लड़की की तरफ से लड़के को फोन करके बुलाया गया। यहाँ पर ये लोग लगभग 1 घंटे तक बैठे। उसके पश्चात उस लड़के के द्वारा स्वयं पहले लड़की को गोली मारी गई, तत्पश्चात अपने स्वयं के गोली मारी गई।
शाहजहांपुर में सहभोज कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि भाजपा महिला मोर्चा द्वारा पार्टी के स्थापना दिवस के मौके पर मोहल्ला आंटा में ये कार्यक्रम आयोजित किया गया। भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस सेवा सप्ताह के रूप में मनाया जा रहा है। वही कार्यक्रम का आयोजन भाजपा नेत्री रचना सिंह की बेटी सुरेश प्रताप सिंह के आवास पर किया गया। इस दौरान कार्यक्रम की जानकारी देते हुए आयोजकों द्वारा बताया गया कि भाजपा का स्थापना दिवस पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा सेवा सप्ताह के रूप में 6 अप्रैल से 14 अप्रैल तक मनाया जा रहा है। भोज कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि भाजपा नेत्री के बेटी के आवास पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें ये बताया गया कि भाजपा का स्थापना दिवस जो है वो सेवा सप्ताह के रूप में मनाया जाएगा। जेल में उम्र कैद की सजा काट रहे सूबे के पूर्व कैबिनेट मंत्री गायत्री प्रसाद प्रजापति को आचार संहिता उल्लंघन मामले में बरी कर दिया गया। बता दें कि एमपी एमएलए कोर्ट ने सुनवाई के दौरान गायत्री को बरी किया। वहीं अमेठी में 2012 के विधानसभा चुनाव के दौरान गायत्री समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़े थे। इस दौरान नामांकन के लिए जाते समय उन पर आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए अमेठी प्रशासन ने गायत्री पर केस भी दर्ज किया था। इस मामले में सुल्तानपुर दीवानी न्यायालय के एमपी एमएलए कोर्ट में अंतिम सुनवाई हो चुकी थी और ऑर्डर रिजर्व कर लिया गया था।
होना था। इनके ऊपर सन 2012 में उस समय विधानसभा का चुनाव चल रहा था, आप नामांकन करने जा रहे थे। आरोप लगाया गया था कि परमिटेड मार्ग से न जाकर अनपरमिटेड मार्ग से अधिनियम की धारा 127 में अभियोग पंजीकृत हुआ था। उसमें अभियोजन ने कई गवाह परीक्षित कराया और उसी में आज जजमेंट होना था। गायत्री प्रसाद प्रजापति जी आज बाइज्जत बरी हो गए। अभियोजन अपना केस साबित करने में असफल रहा। माननीय न्यायालय ने हमारी बातों को कंसीडर किया और।
लखनऊ में साल 2021 में हुई हत्या का पुलिस ने अब खुलासा कर दिया है। बता दें कि 2 साल बाद हत्या का खुलासा होने पर आरोपी अनवर उर्फ टीएम खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं मामले में पैसों के लेन देन की वजह की बात निकल के सामने आई है। वहीं पैसे के विवाद को लेकर ही तौसीफ खान की हत्या की गई थी और गोसाईगंज इलाके से उसका शव बरामद हुआ था। पूरे मामले में एडीसीपी ने प्राइम टीवी से बातचीत करते हुए हत्या का पर्दाफाश किया है।
साल 2021 में एक युवक गुमशुदा हुआ और उसकी रिपोर्ट भी दर्ज की गई, जिसके बाद उसका शव मिला। इस मामले में पुलिस अपनी तफ्तीश कर रही थी, लेकिन अब पुलिस ने उस मामले का खुलासा करते हुए आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है। कैसे क्या कुछ आरोपी तक पुलिस पहुंची, कैसे इसका खुलासा हुआ, ज्यादा जानकारी के लिए ADCP north Abhijit R Shankar ji मौजूद हैं। सर, जिस तरीके से घटना का खुलासा हुआ है, कैसे क्या कुछ जानकारी लगी, कैसे आरोपी तक पहुंचा गया?
ये हम बहुत समय से इसका प्रयास कर रहे हैं। 9/3/2021 को जो मृतक है तंसीफ खान नाम है, उनका पत्नी द्वारा इनका गुमशुदा लिखा गया था। तो उसी को जांच पड़ताल जब चलते रहा, तंसीफ खान का डेड बॉडी जो है हमको गोसाईगंज से मिला। तब हम लोग 124/21 मुकदमा 302, 201 और 364 में दर्ज कर कर हम विवेचना शुरू किया। जैसे विवेचना के दौरान हमको पता चला ये तंसीफ खान का एक पार्टनर था जिसके साथ काफ़ी पैसा 40-50 लाख रुपए पैसा का लेन देन का मामला चल रहा था। उसका नाम था अनवर खान, लोग उनको टीएम खान के नाम पे जानता था। तो जैसे हम लोग उनका नज़दीक पहुंचने शुरू किया और ये भागना शुरू किया। जैसे खोजते खोजते हमको लगभग 2 साल हो गए। इसके बीच में इनको जब गिरफ्तार नहीं कर पाए हम लोग इनको रिवार्डी क्रिमिनल भी घोषित कर दिया था। और अभी इस डेट पे वो 25,000 का इनामी अपराधी है। और 2 साल के बाद बहुत मेहनत करने के बाद टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस दोनों के आर्ट पकड़ के नॉर्थ जोन का पुलिस और गुड़म्बा का क्राइम टीम और क्राइम पुलिस साथ में मिलकर उसको गिरफ्तार किया गया।
सर, जैसा कि सवाल है कि आखिर जो साल भर लग गया उसको गिरफ्तार करने में, ये पूरा मामला जो हत्या के पीछे रहा, क्या कुछ पैसों को लेकर के ही हत्या की गई थी?
बिल्कुल पैसा का ही हुआ है, क्योंकि तंसीफ खान एक एग्रीमेंट रखा था 40-50 लाख रुपए का एक ज़मीन लेने का। ये टीएम खान जो है वो ज़मीन नहीं दिया और जब ये पैसा वापस मांगा उसमें इनको शांत करने के लिए प्रॉपर प्लान तरीके से इनको हत्या कर दिया है।
इस हत्या में कितने लोग शामिल रहे लगभग?
इस हत्या में केवल एक ही यही अपने आप किया है और लाठी से उनको सिर पे वार कर कर उनको हत्या कर दिया।
आरोपी की सर गिरफ्तारी कहाँ से हुई, लखनऊ से या फिर बाहर?
हमको मुखबिर के सूचना पर हम लोग लखनऊ से ही उनको गिरफ्तार कर दिया जब ये वापस आया था लखनऊ में।
तो जिस तरीके से सवाल था लोगों के बीच में कि आखिर साल 2021 में लापता हुए युवक का शव गोसाईगंज में मिला था, लेकिन उसका खुलासा नहीं हो पा रहा था। लेकिन अब जिस तरीके से नॉर्थ की टीम ने इस घटना का खुलासा करते हुए आरोपी को गिरफ्तार भी किया है, तो कहीं ना कहीं इसका पूरा पर्दा उठाया गया और जो हत्या की वजह थी वो पैसों का लेन देन था। कैमरा पर्सन विजय के साथ मोहम्मद कलीम, prime TV lucknow.
हमारे इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश भर की तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।